तो आज का जो वीडियो है वो है स्पेशली रिक्वेस्टेट बाइक सर तो उन्होंने बहुत टाइम से मुझे कह रहे हैं तो मैंने सचा बना देता हूं क्योंकि प्रॉमिस तो यह वीडियो मैं आज बना रहा हूं तो यह वीडियो है ईशा पे लाइफ पे जो गुदी मिलती है लिंग बहरवी गुदी उसके बारे में यह वीडियो है आज जो भी हम बात करेंगे इसी के बारे में बात करेंगे कि इसमें क्या है यह क्या है इसके बारे में बात करेंगे दूसरा हम बात करेंगे इसके रिगार्डिंग जो है इंपॉर्डन पॉइंट और थोड़ा ल सेक्रेशन प्रोसेस के थ्रू निकली है और यह बिल्कुल तैयार हुई है बहुत टाइम लगा तो उनको यह बनाने में अपने घर लाना चाहता है वह इसको ला सकता है इसा से मंगवा सकता है और जिसके भी लाइफ में यह गुदी आती है यह लेंगा वहरो हुई मा का आशेबाता है ना तो उसको किसी बात का डर रहता है देखको अब को और दर होता है जो भी पोपर ले लेंगी अपाक आपके उपर से उसको हटा देगी यह सब इसलिए इन्गी तयार किया गया है तो जैसे कि विद्न हम आपको आओ ये चेलिए बशारा किया ग्योंग आपके लिए आप उपर आप देखते हो वह लिंग भारवी यंत्र है जो आगे देखते हो वह त्रिशों लेमा का और आगे जह को दिख रहा है वह डी एटेच्ट हो जाता है जो अप बॉक्से सकती उपर से कगरगर सब्सक्राइबूर वो अब इसको byटेश रहे हैं व मेन्ट करें के एक ही क्या जो इसके दोपर्द वूर्स कराये इसके रेगार्डिग करने से पहले मैं कुछ आपको बाते बताना चाहूँ है देखो जो इशा की जो गुदी है लिंग बहरवी यह डिजाइन और क्रियेटेड बाय है सद्गुरू तो आपको यह कहीं और नहीं मिलेगी एशा पर ही मिलेगी ठीक है अगर आप अपनी जिंदगी में कुछ परेशानियों से जू जब आप ट्रस्ट करो तभी इन चीजों में घुसना तभी इसको मगवाना यू नहीं कि इसने मगवा लिया आपने यूट्यूब पर देख लिया यह वीडियो देख लिया तो हम ओलर करके देख लेते हैं देखना गलत है जब आप किसी चीज को मंगवा होगे तो आपको पूरा रख रखाओ करना पड़ेगा और उसका पूरा आपको मेंटेनिंस करना पड़ेगा उसी अकोर्डिंग जो रूल है वह आप वालो कर पाओगे तभी आपको उसका पूरा बेनिफिट मिलेगा तभी आपको लगेगा कि हां इस चीज ने काम किया है ठीक है तो मैं है वो भी आपकी दूर हो जाएंगी अगर आप दिल से मतलब फाइट करोगे और वावान के चड़नों में सब डाल दोगे जो भी आप कर रहे हो तो आपका जो काम है वो पूरे बनने लग जाएंगे जरूरी निकी यही पर्टिकुलर या कुछ भी पर्टिकुलर चीज कि सबसे पहली बात अगर आप लेते हो तो आपको दिन में एक बार तो लैंप मिहानी कि दिया जलाना ही पड़ेगा एक लाना ही पड़े ब्ले चाहें अप दिन में एक बार सकते यहाप को इंग बहर पर एब जाना ही ऐ है ठीक ए जो लिंग भे梵 इस्तूति है जो अब है कि आप जो कुमकुम है वह आप अपनी जो इदर उदर से मिलता है वो नहीं लेंगे आप इशा से ही लेंगे ईशा वाले ही लगाएंगे क्यों कि बागी कुमकुम में आपको घी या फिर पानी लेना पड़ता है लेकिन जो इशा के द्वारा आता है उसमें आपको इस अपनी लेना बस वो डबी खोलनी है और सीधा लगा देना है एक बार अच्छा जो कुम-कुम आप लगाओगे वह आप रिंग फिंगर से यह फिर थम से लगाओगे इसके अलवग कोई भी फिंगर आपको यूज नहीं करनी इनी दो नीचे तो फिर आप उसको दुबारा पहना सकते यह तो थे इंपोर्टेंट्स पॉइंट्स कुछ अब हम बात करते हैं मेंटेनिंस के बारे में तो देखो सबसे पहला मेंटेंसरी आप इसको बार बार टच नहीं करोगे कितना भी आपको जरूर हो तो आप इसको टच नही करना अगर आपकर यह गंदा हो जाता है तो आपको जो डस्टिंग करनी है वो सिर्फ के क्लोफ से करनी है जो शायद उसके साथ अवेलेबल होगी आईशा पर होगी नहीं तो आप अपना भी ले सकते हैं कॉटन का नया क्लोफ लेना और उससे आपको साफ करना लिड वो नेसेसरी बार-बार नहीं खोलें जब सफाई की नीड हो सीरेसली तब ही साफ करें बागी लिड उसका बंद रखें जो लेंप पे वो डियाटेच हो जाता है आप उस लेंग को डियाटेच कर लें और अच्छे से उसको साफ कर लें ठीक है अब सफाई से याद आ है कि वो जो है वो पर का है पूरा बनावा तो थोड़े टाइम में शाइनिंग जो उसके कम हो जाएगी या थोड़ा ग्रीन हो जाएगा तो आपको कुछ नहीं करना इसको आपको शाइनी बरकरार नहीं रखना तो आप इसमें कोई भी निब्बू होगे रहा है इसी कोई भी चीज आप उसको ओपन करें और दुबारा तीन फोल्ड में उसको बांद दें उसके उपर तो यह तो था इंपोर्टन पॉइंट और मेंटेनेंस में यह बार जरूर याद रखें कि उसको शाइनी रखना जरूरी नहीं है उसके कोई भी एक्स्टरनल इसी चीज ना लगा है जो म मैंने आपको कहा अगर आपको ट्रस्ट है तो यह चीजों में आप लें तो यह वो चीज आप लें यह सद्गुरू ने बोल दिया या फिर में यह वीडियो आपने देख लिया या किसी ने रिकमेंड कर दिया इस तरह आप उसको नहीं लें अगर आप पूर इटर को शिफ्ट भी कर सकते हैं या फिर जो गुदी है आप कहीं घूमने जारें दस पंदरा दिन के लिए तो आप उसको अपने साथ ले जा सकते हैं क्योंकि लैंप आपको पूरे दिन में एक बार तो जलाना ही है तो मैं वह रिकमेंड करूँ है अगर आपका ओफिस है और आज आपने ओडर करी यह आपके लिए ही तयार होगी तो आपको यह प्रियोडर करने की करनी पड़ेगी और प्रिपैट पैसा देना पड़ेगा यानि कि पहले आपको पैसे देने पड़ेंगे बाकि आप इशा की मेल पर उनसे कॉंटेट करके पूछ सकते हो वो डीडेल म नहीं करिए मैंने नहीं मैंगवाई क्योंकि मैं शिव जी की मूर्ती या फिर मंदर जाके काम चला लेता हूं और बागी तो भगवान हो दिल में है ऐसे नहीं है कि आप यह मतलें लेकिन कोई बात नहीं सबको जो जो पसंदों जो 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 लेना चाहे वो ले सकता है और आप अपना ध्यान रखें बाए बाए और आप कमेंट बुक में आर आर महादिर लिखतो